दोस्तों welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि co-Acting signal railways में co-Acting signal क्या होता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं co-Acting signal का फुल फॉर्म क्या होता है। Co-Acting signal का फुल फॉर्म होता है कॉमन एक्टिंग सिग्नल, यानी कि एक जैसा सिग्नल बिहेव करने वाला, मतलब जो दो सिग्नल होते हैं वहाँ पे वो एक जैसा बिहेव करते हैं। कॉमन एक्टिंग सिग्नल में दो लाइट्स लगी होती हैं और जब भी ट्रेन हमारी किसी ब्रिज से, किसी मोड़ से या फिर किसी गुफा से होकर गुजरती है तो वहाँ पे ट्रेन टकराए ना, या ड्राइवर को सही से अगर एक सिग्नल नहीं दिख रहा तो दूसरा सिग्नल एक उसके पैरेलल में लगा हुआ होता है, वो सही से दिख जाए, इसलिए वहाँ पे co-Acting signal का यूज़ किया जाता है। तो अगर किसी कारणवश एक सिग्नल नहीं दिखाई देता है तो दूसरा सिग्नल दिखाई दे जाता है ताकि ट्रेन का टकराव ना हो, जिसकी वजह से ड्राइवर जो है आसानी से उस ट्रेन को पास करा सके। और co-Acting signal, अगर co-Acting signal में एक भी लाइट ख़राब हो जाती है, वहाँ पे दो लाइट्स लगी होती हैं, अगर कोई एक लाइट ख़राब हो जाती है तो दूसरी लाइट को भी बदल दिया जाता है, क्योंकि, क्योंकि वहाँ पे दोनों लाइट की ज़रूरत पड़ती है। मान लिया एक ख़राब हो गई और दूसरी सही है तब भी काम नहीं हो सकता है, इसलिए अगर एक लाइट ख़राब है तो पूरे सिग्नल को चेंज करके दोनों लाइट्स को नया लगाते हैं, जिसकी वजह से एक नया सिग्नल क्रिएट हो जाता है जिसको बोलते हैं co-Acting signal. तो आज के इस वीडियो में आप समझ गए होंगे co-Acting signal का बेसिकली यूज़ क्या होता है। उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है railway में, और railway में बहुत सारे सिग्नल होते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही था, मैं अलग-अलग वीडियोस बना दूंगा अलग-अलग सिग्नल्स के लिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए और सब्सक्राइब कर लीजिए।